पिछले एक वीडियो में हमने देखा था कि दो हज़ार रुपए के मंथली एस I P पे आपको कितना रिटर्न्स मिल सकता है अगले पंद्रह साल तक के लिए। उसमें दोस्तों कई सारे लोगों ने कमेंट करके पूछा था कि इस एस I P returns पे हमें कितना income tax पे करना पड़ेगा। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि दो हज़ार रुपए के मंथली एस I P पे आपको कितना रिटर्न्स मिल सकता है, इसके अलावा उस रिटर्न्स पे आपको कितना income tax पे करना पड़ेगा और इसके साथ साथ वो income tax को आप कैसे बचा सकते हो पे करने से, वो भी मैं आपको बताऊंगा आज के इस वीडियो में। तो इस वीडियो को पूरा देखिए। तो जब हम एस I P के द्वारा किसी भी अच्छे म्यूचुअल फंड में निवेश करते हैं और जब उन म्यूचुअल फंड्स को हम बेचते हैं तो जो हमें प्रॉफिट मिलता है, हमें सिर्फ उस प्रॉफिट पे income tax पे करना पड़ता है। अब वो प्रॉफिट जो है जिसे हम कहते हैं कैपिटल गेन्स, इस पे दो तरीके का टैक्स लागू होता है। सबसे पहले तो short term capital gains, यानी कि अगर हम म्यूचुअल फंड्स को खरीदते हैं और अगले बारह महीने के अंदर ही अंदर यानी कि एक साल के अंदर ही अंदर उन यूनिट्स को अगर हम बेच देते हैं तो उसे हम कहते हैं short term capital gains, और उस short term capital gains पे हमें पंद्रह परसेंट का टैक्स पे करना होता है। लेकिन अगर हम बारह महीने से ज्यादा यानी कि एक साल के ऊपर उन म्यूचुअल फंड्स के यूनिट्स को अपने पास रखते हैं और उसके बाद बेचते हैं तो हम उसे कहते हैं LTCG यानी कि long term capital gains, और उस पे हमें दस परसेंट का टैक्स पे करना पड़ता है अगर हमारा जो प्रॉफिट है वो एक लाख के ऊपर है किसी भी एक फाइनेंशियल ईयर में। तो दोस्तों ये पूरा कैलकुलेशन हम देखने वाले हैं हमारे एक्सेल शीट में भी, तो आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा कि जब आप अपने म्यूचुअल फंड्स को बेचोगे तो आपको कितना अप्रोक्सीमेट income tax पे करना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों इसी नॉलेज के साथ हम बढ़ते हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं कि जब आप अपने म्यूचुअल फंड्स को रिडीम करते हो यानी कि अपने म्यूचुअल फंड्स को बेचते हो तो आपको कितना income tax पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे इस एक्सेल शीट में हम ये देखेंगे कि दो हज़ार रुपए के मंथली एस I P पे आपका कितना टोटल डिपॉजिट होता है अगले पंद्रह साल तक के लिए, आपका कितना टोटल मैच्योरिटी अमाउंट होगा और उसमें से आपका प्रॉफिट्स कितना होगा। दोस्तों एक और चीज हम यहाँ पे अज्यूम कर रहे हैं कि हमारा जो रिटर्न्स है वो हमें बारह परसेंट का एनुअलाइज रिटर्न मिलेगा किसी भी अच्छे म्यूचुअल फंड में अगर हम निवेश करते हैं। तो ये फिगर हमें कैसे मिला है, तो अगर हम क्विकली गूगल करते हैं Nifty fifty returns last twenty years के लिए, आपको जैसे कि दिख रहा है यहाँ पे over the past twenty years Nifty fifty has given fourteen point eighteen percent C A G R का रिटर्न्स आपको यहाँ पे मिला हुआ है। तो to be on the safe side हम ट्वेल्व परसेंट का सी ए जी आर कंसिडर करते हैं, यानी कि बारह परसेंट हमें हर साल में किसी भी अच्छे म्यूचुअल फंड में मिलने वाला है। और इस प्रॉफिट्स पे जो भी हमें यहाँ पे कैलकुलेशन के हिसाब से मिलेगा उसमें हमारा STCG यानी कि short term capital gains और LTCG यानी कि long term capital gains के हिसाब से हमारा कितना टैक्स होता है वो हम कैलकुलेट करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये दोनों चीज अच्छे से समझनी है तो सिंपल भाषा में अगर हम बताएं कि units sold within one year यानी कि अगर आप आज की डेट में म्यूचुअल फंड्स के यूनिट्स खरीदते हो और उनको एक ही साल के अंदर बेच देते हो तो आपको S T C G of fifteen percent pay करना पड़ेगा।
जो भी आपका प्रॉफिट्स होगा। लेकिन समझो अगर आपने unit sold after one year of purchase यानी कि एक साल के बाद अगर आपने बेचा mutual funds के यूनिट्स को, तो जो भी कैपिटल गेन्स होता है उसे हम long term capital gains कहते हैं और उस पर आपको दस परसेंट का टैक्स पे करना पड़ता है on profits above rupees one lakh in a financial year. तो दोस्तों पहले एक लाख के प्रॉफिट पे आपको कोई भी टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है अगर आपका एल टी सी जी यानी कि long term capital gains है, और एक लाख के ऊपर का अगर प्रॉफिट है तो आपको उस पर सिर्फ दस परसेंट का टैक्स पे करना पड़ेगा। तो हम ये एग्जाम्पल के तौर पे भी देखेंगे। तो क्विकली यहाँ पे हम दो हजार रुपए के मंथली एस I P पे हमारा टोटल डिपॉजिट्स कितना होता है वो कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम टू थाउजेंड रुपीज का मंथली एस I P का सेल जो है इसका रेफरेंस ले लेता हूं मैं, और फिर हम मल्टीप्लाई करेंगे ईयर से, और साल में क्योंकि बारह महीने होते हैं तो हम मल्टीप्लाइड बाय ट्वेल्व करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे एक साल में आपका ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज का टोटल डिपॉजिट्स होता है। फॉर्मूला को अगर हम एक्सटेंड करेंगे अगले पंद्रह साल तक के लिए, तो जैसे कि आप देख सकते हो हर महीने अगर आपने अगले पंद्रह साल तक डिपॉजिट्स किए तो टोटल डिपॉजिट्स आपका हो जाएगा पंद्रह साल के बाद three lakh sixty thousand rupees. अब दोस्तों इसमें आपको मैच्योरिटी अमाउंट कितना मिलेगा, यानी कि इस एस I P amount पे आपको हर साल कितना आपका प्रॉफिट होगा और कितना मैच्योरिटी अमाउंट मिल सकता है। तो इसके लिए आप मेरा S I P calculator use कर सकते हो। तो आपको गूगल पे आना है और सर्च करना है FinCalC blog. FinCalc blog search करने के बाद सबसे पहला लिंक दिखेगा आपको fincalci dash blog dot in, जो कि मेरी वेबसाइट है। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और फिर इसके बाद ये वाला होम पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे मैंने कैलकुलेटर्स का सेक्शन दिया है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और फिर ये वाला कैलकुलेटर्स का पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पे मैंने कई सारे कैलकुलेटर्स आपके लिए बनाए हैं, जैसे कि income tax, home loan, S I P calculator, P P F calculator और भी कई सारे कैलकुलेटर्स हैं जो कि आप यूज कर सकते हो यहाँ से। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हम S I P calculator use करने वाले हैं, तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो एक न्यू विंडो में mutual fund S I P calculator जो है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप बहुत ही आसानी से आपका जो एस I P amount है, एक्सपेक्टेड रिटर्न्स और ईयर्स को डालकर आपका कितना टोटल डिपॉजिट्स, टोटल प्रॉफिट्स और मैच्योरिटी अमाउंट होता है वो आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं टू थाउजेंड रुपीज का एस I P amount डालूंगा और हमारा जो एक्सपेक्टेड रिटर्न्स है, हमारे केस में हमने ट्वेल्व परसेंट का एनुअल रिटर्न्स कंसिडर किया है, तो ट्वेल्व परसेंट का एनुअल रिटर्न्स के साथ एक साल के बाद हमारा टोटल मैच्योरिटी अमाउंट होता है twenty five thousand six hundred and nineteen rupees. तो इस अमाउंट को हम कॉपी करेंगे और यहाँ पे हमारे मैच्योरिटी अमाउंट के सेल में पेस्ट कर देंगे। तो एक साल के बाद अगर हम ये म्यूचुअल फंड के यूनिट्स बेचते हैं तो हमें इतना अमाउंट मिलेगा। अब इसमें से प्रॉफिट कितना हुआ, तो हमारा जो मैच्योरिटी अमाउंट है वो चीज हम लेंगे और माइनस करेंगे, क्योंकि ये हमारा जो डिपॉजिट्स हमने किया है वो वाली चीज। तो हम डिपॉजिट्स को माइनस करते हैं तो इतना हमारा प्रॉफिट होता है। और यही सेम चीज आपको यहाँ पे भी दिख जाएगी, one thousand six hundred nineteen rupees का प्रॉफिट, यही सेम चीज हमें यहाँ मिला है। अब यहाँ पे दो साल के बाद आपका टोटल मैच्योरिटी अमाउंट कितना होगा, हम वापस से हमारे कैलकुलेटर में आएंगे और यहाँ पे ईयर्स जो है इसको हम इंक्रीमेंट करेंगे। तो दो साल के बाद टोटल डिपॉजिट्स भी अपडेट हो गया और टोटल मैच्योरिटी अमाउंट भी अपडेट हो गया।
तो हम इस चीज को कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे प्रॉफिट का जो फॉर्मूला है उसको हम एक्सटेंड करते हैं, six thousand four eighty six rupees का प्रॉफिट होता है। यही सेम चीज आपको यहाँ पे डिस्प्ले की गई है। अब दोस्तों मैं क्या करूंगा कि तीन साल के बाद आपका एस I P amount कितना होता है, उसका मैच्योरिटी अमाउंट जो है eighty seven thousand fifteen rupees मिल गया है। Total deposit seventy two thousand है। तो यही सेम चीज यहाँ पे भी है एंड मैच्योरिटी अमाउंट को हम पेस्ट कर देते हैं, प्रॉफिट को भी एक्सटेंड कर देते हैं। इसी प्रकार से अगले पंद्रह साल तक आपका टोटल मैच्योरिटी अमाउंट कितना होता है ये मैं क्विकली यहाँ पे फील कर देता हूँ प्रॉफिट्स के साथ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने मैच्योरिटी अमाउंट्स और प्रॉफिट्स दोनों के फिगर्स जो हैं क्विकली फील कर दिए हैं।
अब तक तो आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई, तो एक लाइक तो बनता ही है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि ये वीडियो और लोगों तक पहुंचे।
अब दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज कि एक साल के बाद यहाँ पे आपको इतना प्रॉफिट हुआ है, लेकिन इसमें से आपको income tax कितना पे करना पड़ेगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आपने एक साल के अंदर ही अंदर सारे यूनिट्स बेच दिए तो आपको S T C G यानी कि short term capital gains पे फिफ्टीन परसेंट का टैक्स देना होगा आपके प्रॉफिट पे। लेकिन अगर एक साल के ऊपर हो जाता है टाइम पीरियड तो एक लाख के ऊपर का जो प्रॉफिट है उस पर आपको सिर्फ टेन परसेंट का L T C G देना होगा। लेकिन दोस्तों जब S I P की बात आती है तो जो रिसेंटली आपने यूनिट्स खरीदे हैं एक साल के अंदर ही अंदर, उस पे तो आपको S T C G और फिफ्टीन परसेंट टैक्स पे करना ही होगा। तो इसी की वजह से हमारा जो कैलकुलेशंस है वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से समझा दूंगा कि किस तरीके से आप वो वाला जो कैलकुलेशन है वो कर सकते हो आपके mutual funds के हिसाब से। तो यहाँ पे क्योंकि हम एक साल के अंदर ही अंदर हमारा इतना प्रॉफिट हुआ है और समझो अगर हम ये यूनिट्स को बेच देते हैं ये प्रॉफिट्स को बुक करने के लिए, दोस्तों यहाँ पे मैंने अज्यूम किया है कि ट्वेल्व परसेंट का हमें फ्लैट रिटर्न जो है मिलने ही वाला है एक साल में। लेकिन रियल सिनेरियो में क्या होता है कि इतने शॉर्ट टर्म के लिए यानी कि एक से लेके तीन साल या फिर पांच साल तक ये जो फ्लैट रिटर्न है वो आपको नहीं मिलता है। हो सकता है कि नेगेटिव फाइव रिटर्न्स हो या फिर हो सकता है टेन परसेंट का रिटर्न या ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न भी मिल सकता है किसी एक साल में। कभी कभी होता है कि थर्टी परसेंट का भी रिटर्न आपको मिल सकता है। तो ये जो हमने फ्लैट रिटर्न कंसिडर किया है ये लॉन्ग टर्म के लिए हमें कंसिडर करना होगा। लेकिन अगर हम एज्यूम करते हैं किसी भी परसेंटेज को एज अ रिटर्न तो हम एक फ्लैट रिटर्न को ही कंसिडर कर सकते हैं हमारा कैलकुलेशंस करने के लिए। तो रियल के सिनेरियो में भी जो कैलकुलेशंस हम अभी करने वाले हैं वो एप्लीकेबल होंगे। तो आप अपने mutual funds के रिडेम्पशंस के हिसाब से, अपने रिटर्न्स के हिसाब से आपका कैलकुलेशंस आप कर सकते हो। तो यहाँ पे क्योंकि हम एक साल के अंदर ही अंदर ये यूनिट्स को बेच रहे हैं तो सिर्फ हमारा S T C G यानी कि short term capital gains पे पंद्रह परसेंट का हमें टैक्स पे करना होगा। तो ये कितना टैक्स होगा, हमारा प्रॉफिट इतना है तो इस पे हमें फिफ्टीन परसेंट का टैक्स पे करना होगा।
और फोर परसेंट का सेस भी अप्लाई होगा उसी टैक्स पे। तो यहाँ पे हम कैसे कैलकुलेट करेंगे हमारा फिफ्टीन परसेंट का टैक्स, हम इस चीज को लेंगे जो कि प्रॉफिट है। सो सबसे पहले हम इक्वल टू यूज करेंगे, प्रॉफिट को यूज करेंगे, मल्टीप्लाइड बाय फिफ्टीन करेंगे और डिवाइडेड बाय हंड्रेड करेंगे। तो दोस्तों इस फिगर को मल्टीप्लाइड बाय फिफ्टीन और डिवाइड बाय हंड्रेड करने के बाद हमें पंद्रह परसेंट का टैक्स मिलेगा। एंटर पे क्लिक करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हो two forty two point eighty five rupees का हमारा फिफ्टीन परसेंट का short term capital gains पे टैक्स होता है और इसके अलावा हमें फोर परसेंट ऑफ सेस भी पे करना होगा इस अमाउंट पे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, मल्टीप्लाइड बाय हमारा वन प्लस फोर परसेंट का जो फॉर्मूला है वो आ जाएगा। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो two fifty two point fifty six rupees का हमारा टोटल टैक्स होगा इस पर्टिकुलर प्रॉफिट पे। अब long term capital gains के हिसाब से आपको कितना टैक्स पे करना पड़ेगा, क्योंकि आप एक साल के अंदर ही अंदर ये यूनिट्स को बेच रहे हो तो यहाँ पे आपका LTCG पे कोई भी टैक्स नहीं लगेगा क्योंकि आपका जो होल्डिंग पीरियड है वो एक साल से कम ही है। तो यहाँ पे हम जीरो का जो वैल्यू है वो डाल देते हैं। अब दूसरे साल में क्या होगा कि दो साल के बाद समझो अगर आपने ये म्यूचुअल फंड के यूनिट्स बेचे तो इस केस में क्या होगा कि पहले साल में यहाँ पे आपने बारह महीने के जो यूनिट्स है आपको उस पर long term capital gains लगेगा क्योंकि उनका जो होल्डिंग पीरियड है वो तो एक साल के ऊपर हो गया, लेकिन यहाँ पे जो दूसरे साल में आपने खरीदे हैं वो short term capital gains में आएंगे क्योंकि उनका जो होल्डिंग पीरियड है वो शॉर्ट टर्म के लिए है, यानी कि एक साल के अंदर ही अंदर है। तो दोस्तों इस तरीके से आपका short term capital gains कितना होता है, यानी कि आपको प्रॉफिट कितना कंसिडर करना होगा, वो आपका प्रॉफिट जो है one thousand six hundred nineteen rupees का ही होगा एक साल का, क्योंकि आपने ट्वेल्व परसेंट का जो एनुअल रिटर्न्स है उसको कंसिडर किया है एज अ फ्लैट रिटर्न। तो दोस्तों इसको और अच्छे से समझने के लिए यहाँ पे मैंने एक और एक्सेल का फाइल ओपन किया है जो कि मैंने आपको समझाया है अपने दूसरे वीडियो में, जो कि बीस साल का अगर आप एस I P continue रखते हो तो आपको कितना रिटर्न्स मिल सकता है। तो दोस्तों आप वो वाला वीडियो भी चेक कर सकते हो ये समझने के लिए कि ये वाला एक्सेल फाइल में हमने कैलकुलेशंस कैसे किया है। तो दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हम यहाँ पे मंथ वाइज जो है आपका एस I P जो हो रहा है उसके हिसाब से समझो म्यूचुअल फंड का ये एक नेव चल रहा है हंड्रेड रुपीज का और बारह परसेंट के हिसाब से आपको एनुअलाइज रिटर्न्स मिल रहा है। तो हर महीने आपका नेव जो है कैसे इंक्रीज होना चाहिए हमने वो प्रेडिक्ट किया है यहाँ पे। इसके साथ साथ ये भी कैलकुलेट किया है कि हर महीने आपको यूनिट्स कितने मिलेंगे म्यूचुअल फंड्स के यूनिट्स अगर आप दो हजार रुपए का एस I P शुरू करते हो। तो दोस्तों यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि हमें STCG और LTCG यानी कि कैपिटल गेन्स जो है शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में डिवाइड करना है, ये जो भी कैपिटल गेन्स हमें यहाँ पे एज अ प्रॉफिट मिला है। तो यहाँ पे सिंप्लिसिटी के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे हम सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स को कैलकुलेट करेंगे। तो शॉर्ट टर्म के हिसाब से क्या होगा देखो, पहले साल के लिए तो मंथ वन से लेके मंथ ट्वेल्व तक आपने जो भी एसआईपी अमाउंट डिपॉजिट किया है उनके लिए आपको ये यूनिट्स मिल गए हैं, लेकिन मंथ थर्टीन से लेके मंथ ट्वेंटी फोर यानी कि दूसरे साल तक आपका जो यूनिट्स हैं वो ये वाले हैं, यानी कि मंथ थर्टीन से लेके मंथ ट्वेंटी फोर तक। तो इसका सम हम लेंगे यहाँ पे, तो it is equal to sum का फॉर्मूला हम डालेंगे और यहाँ पे हम ये यूनिट्स कंसिडर करेंगे मंथ थर्टीन से लेके यहाँ से लेके हम मंथ ट्वेंटी फोर तक जाएंगे और फिर इसका अगर हम सम देखें तो ये है टू हंड्रेड वन का, और इसको अगर हम बेचते हैं तो टू हंड्रेड वन यूनिट्स को अगर हमने बेचे, कौन से अमाउंट से हम बेचेंगे, ये वाला नेव के अमाउंट से जो कि ट्वेंटी फोर्थ मंथ के बाद है, यानी कि मंथ ट्वेंटी फाइव में है, जैसे ही चौबीस महीने खत्म हो जाते हैं तो हम ये वाला नेव का वैल्यू लेंगे। एंटर पे क्लिक करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हो twenty five thousand six hundred eighteen rupees का हमें जो टोटल मैच्योरिटी अमाउंट है वो मिला है। अब इसमें से हमें चौबीस हजार रुपये माइनस करने होंगे क्योंकि वो तो हमारा टोटल डिपॉजिट्स था मंथ थर्टीन से लेके मंथ ट्वेंटी फोर तक। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, इस सेल को लूंगा और माइनस करूंगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज। तो यहाँ पे हमारा one thousand six hundred eighteen rupees का प्रॉफिट हो रहा है, जो कि हमें यहाँ पे मिला था पहले साल के लिए one thousand six hundred nineteen rupees का। इसी प्रकार से हम यहाँ पे वापस से एल टी सी जी का एग्जाम्पल लेंगे। तो यहाँ पे मैं लेबल डाल देता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ जाओ। यहाँ पे ये वाला एस टी सी जी है और फिर ये वाला एल टी सी जी है। ये यूनिट्स का जो सेल है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने यूनिट्स का सम लिया है, उसके बाद टोटल मैच्योरिटी अमाउंट ये वाला वैल्यू है और ये वाला टोटल प्रॉफिट है। तो इसको भी मैं यहाँ पे लेबल कर देता हूँ जल्दी से। तो अब इसी प्रकार से जो एल टी सी जी यानी कि long term capital gains पे आपके कितने यूनिट्स थे, तो वो ये वाले यूनिट्स हैं जो कि मंथ वन से लेके आपने मंथ ट्वेल्व तक खरीदे हैं, क्योंकि थर्टींथ मंथ से लेके ट्वेंटी फोर्थ मंथ का तो जो यूनिट्स है वो एस टी सी जी में चला गया। तो एल टी सी जी के लिए हमारा सम ऑफ ये वाले यूनिट्स आएंगे। तो ये वाले यूनिट्स को हम सम करते हैं मंथ वन से लेके मंथ ट्वेल्व तक के लिए, तो इतना आपका टोटल यूनिट्स हुआ है। अब मैच्योरिटी अमाउंट कितना होगा, हम ये यूनिट्स को कंसिडर करेंगे मल्टीप्लाइड बाय जो लेटेस्ट नेव का वैल्यू है, यानी कि चौबीस महीने के बाद जो पच्चीसवें महीने में नेव का वैल्यू है हम उस वैल्यू को कंसिडर करेंगे, क्योंकि उस डेट में हम ये सारे यूनिट्स को बेच रहे हैं। और एंटर पे क्लिक करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हो twenty eight thousand eight sixty seven rupees का हमारा टोटल मैच्योरिटी अमाउंट होता है इन यूनिट्स के लिए। अब इसमें से हमारा प्रॉफिट कितना हो गया, ये चीज लेंगे, माइनस करेंगे, क्योंकि हमने मंथ वन से लेके मंथ ट्वेल्व तक एसआईपी कंटिन्यू रखा था, तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड का जो डिपॉजिट्स है हम वो माइनस करेंगे हमारा प्रॉफिट्स लाने के लिए। तो दोस्तों ये एल टी सी जी में आपका इतना गेन हुआ है। अब ये दोनों गेन्स को अगर हम सम करें तो ये प्लस ये वाला जो सम है, अगर आप एंटर पे क्लिक करो, जैसे कि आप देख सकते हो six thousand four eighty six rupees का आपको यही अमाउंट यहाँ पे दिख रहा है, six thousand four eighty six rupees का।
तो यहाँ पे अगर हम कंसिडर करेंगे S T C G का अमाउंट कितना हुआ, one thousand six hundred nineteen rupees होता है, जो कि हमें पहले साल में मिला था यहाँ पे, और बचा हुआ अमाउंट जो है वो हमारा L T C G में जाएगा। तो दोस्तों क्योंकि हमने ऑलरेडी इस अमाउंट पे S T C G को कैलकुलेट किया है यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं इस सेम वैल्यू को कॉपी कर लूंगा यहाँ पे इस सेल में। तो अगर आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होता है, अगर आप इसी दूसरे साल में ये वाले जो भी mutual funds के यूनिट्स खरीदे हैं आप उनको बेचते हो तो आपको इतना शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन देना होगा, और बचे हुए यूनिट्स जो कि आपने पहले साल में यहाँ पे खरीदे थे उस पे आपको टेन परसेंट का टैक्स पे करना पड़ेगा। लेकिन उसमें भी कंडीशन ये है कि आपका जो प्रॉफिट है वो एक लाख के ऊपर के प्रॉफिट्स पे ही टेन परसेंट का टैक्स पे करना होगा। तो इसमें हमारा कैलकुलेशन किस प्रकार से होगा, सबसे पहले हम ये देखेंगे कि क्या ये वाला जो अमाउंट है this minus ये वाला जो एक साल में आपको रिटर्न्स मिला है वो तो आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होगा, तो क्या वो डिफरेंस एक लाख के ऊपर गया है या नहीं। तो यहाँ पे हम if condition डालेंगे और फिर यहाँ पे ये चीज लेंगे माइनस हमारा ये जो प्रॉफिट है इसको हम कंसिडर करेंगे, इस सेल का रेफरेंस दे देंगे, क्योंकि आगे आने वाले सालों में भी हमें सिर्फ एक साल का जो प्रॉफिट है उसको माइनस करना है ताकि हमें L T C G का अमाउंट मिले। क्या ये difference greater than one lakh rupees है? तो अगर ये वन लाख रुपीस के ऊपर का डिफरेंस आ रहा है तो हम क्या करेंगे कि इस पे टेन परसेंट का टैक्स हमें अप्लाई होगा, लेकिन सिर्फ डिफरेंस पे अप्लाई होगा, यानी कि एक लाख के ऊपर के अमाउंट पे अप्लाई होगा ये वाला टैक्स। तो हमें क्या करना होगा कि ये सेल का रेफरेंस हम ले लेंगे, वापस से हम ये सेल का रेफरेंस लेंगे यहाँ पे और फिर हम माइनस करेंगे वन लाख रुपीस, क्योंकि पहले वन लाख पे हमें कोई भी टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है, और ये वाले अमाउंट पे हम मल्टीप्लाई करेंगे टेन से और डिवाइड करेंगे हंड्रेड से। और फिर दोस्तों इसके बाद हमारा फोर परसेंट का सेस भी अप्लाई होगा, तो हम multiplied by one plus four percent brackets में डाल देंगे। तो यहाँ पे ये वाला हमारा जो टैक्स का कैलकुलेशन का फॉर्मूला है वो कुछ इस प्रकार से होगा। लेकिन दूसरी तरफ अगर वो एक लाख के अंदर ही अंदर है हमारा जो प्रॉफिट है L T C G में, तो क्या होगा कि हमें कोई भी टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है। तो कॉमा के बाद हमें जीरो का वैल्यू डालना पड़ेगा क्योंकि उस पर हमें कोई भी टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है, और फिर ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे। तो क्योंकि हमारा six thousand four eighty six minus one six one nine कितना अमाउंट आता है, L T C G जो है हमारा सिर्फ four thousand eight sixty seven है, तो ये एक लाख के अंदर ही अंदर है, इसलिए हमें कोई भी टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है इस वाले अमाउंट पे। तो दोस्तों दो साल के बाद भी अगर आप इन यूनिट्स को बेचते हो आपको सिर्फ ये शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन्स पे जो टैक्स है वो पे करना होगा। आप इस अमाउंट को भी बचा सकते हो अगर आपने दो साल तक अपना एस I P continue रखा और फिर उसको स्टॉप कर दिया अगले एक साल तक के लिए। तो दोस्तों क्या होगा कि ये जो भी प्रॉफिट आपका हुआ है वो पूरा L T C G में चला जाएगा। और L T C G में क्योंकि मैंने आपको बताया कि एक लाख के ऊपर के प्रॉफिट पे ही आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, तो इतना प्रॉफिट पे आपको कोई भी टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे तो इससे ज्यादा ही प्रॉफिट होगा। तो अगर आप एक साल रुकते हो, हम क्विकली कैलकुलेशंस कर लेते हैं। यहाँ पे आपके टोटल यूनिट्स कितने होंगे, हम सम ऑफ ये वाले यूनिट्स लेंगे जो कि मंथ वन से लेके मंथ ट्वेंटी फोर तक है यहाँ पे।
तो ये पूरे यूनिट्स आपके आ गए। अब ये यूनिट्स को आप कौन से नेव से बेचोगे, हम यहाँ पे ये यूनिट्स को लेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे नेव के वैल्यू से जो कि आप एक साल बाद बेचोगे। तो दोस्तों एक साल बाद यानी कि मंथ थर्टी सिक्स यानी कि पूरे तीन साल हो जाएंगे। उसके बाद मंथ थर्टी सेवन यानी कि ये वाला जो नेव का वैल्यू है आप इसको सेलेक्ट करोगे और फिर एंटर पे क्लिक करोगे। तो जैसे कि आप देख सकते हो sixty one thousand three ninety six rupees का आपका टोटल मैच्योरिटी अमाउंट होता है, लेकिन इसमें से आपको फोर्टी एट थाउजेंड निकालना है क्योंकि वो डिपॉजिट्स है। तो यहाँ पे फोर्टी एट थाउजेंड दो साल का आपने जो डिपॉजिट्स किया उसको कंसिडर करेंगे। Thirteen thousand three ninety six rupees पे आपको कोई भी टैक्स पे करना नहीं पड़ेगा अगर आपने दो साल का एस I P continue रखा और तीन साल तक उसको वैसे ही रहने दिया। तीन साल के बाद अगर आप निकालते हो उसको तो इतना प्रॉफिट मिलेगा और कोई भी टैक्स नहीं। लेकिन दो साल के बाद अगर आप निकालते हो तो आपको टू फिफ्टी थ्री रुपीज का टैक्स पे करना पड़ेगा एस टी सी जी के हिसाब से। एल टी सी जी के हिसाब से कोई भी टैक्स पे करने की जरूरत नहीं है। अब दोस्तों इसी तरह से बाकी के सालों में भी हम कैलकुलेशंस कर लेते हैं। यहाँ पे वापस से एस टी सी जी का जो अमाउंट है वो सेम रहेगा और उतना ही टैक्स आपको पे करना पड़ेगा टू फिफ्टी थ्री रुपीज। लेकिन तीन साल हो जाते हैं तो आपका कितना टैक्स होगा, इसी फॉर्मूला को हम एक्सटेंड कर देते हैं यहाँ पे तीसरे साल में। तो ये वापस से जीरो है, क्यों? क्योंकि आपका प्रॉफिट जो है वो एक लाख के अंदर ही अंदर है। तो दोस्तों क्विकली हम ये बाकी के सेल्स में भी वैल्यूज डाल देते हैं क्योंकि ये सारे सेल्स में short term capital gains same रहेगा तो टैक्स भी आपको उतना ही पे करना पड़ेगा one thousand six hundred nineteen rupees के प्रॉफिट्स पे। दोस्तों ये डिपेंड करता है कि आपके म्यूचुअल फंड ने कितना रिटर्न्स दिया है, पिछले एक साल में आपने कितने यूनिट्स खरीदे हैं और उनको कितने नेव के वैल्यू से आप बेच रहे हो, उस अमाउंट पे डिपेंड करता है आपका एस टी सी जी का वैल्यू और उसका टैक्स का भी वैल्यू। अब यहाँ पे एल टी सी जी जो है उसका भी अगर हम फॉर्मूला एक्सटेंड करेंगे यहाँ पे, तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आठवें साल के बाद आपका three thousand sixty one rupees का टैक्स होता है। अब ये कैसे आया है, one lakh thirty one thousand fifty three rupees का आपका टोटल प्रॉफिट हुआ है। तो क्विकली हम कैलकुलेटर में देख लेते हैं कि ये वाला जो आपका income tax है ये कैसे कैलकुलेट हुआ है। तो यहाँ पे हम one lakh thirty one thousand zero fifty three rupees ये वाला अमाउंट एज अ प्रॉफिट हमने डाल दिया। इसमें से हमारा माइनस करेंगे हम short term capital gain जो कि है one thousand six hundred nineteen rupees का, तो वन सिक्स वन नाइन हमने माइनस कर दिया। अब ये वाला जो अमाउंट है ये हमारा long term capital gains हो गया। तो क्योंकि दोस्तों हमारा long term capital gain एक लाख के ऊपर है तो हमें टैक्स पे करना पड़ेगा। दस परसेंट का टैक्स अप्लाई होगा एक लाख के ऊपर के अमाउंट पे। तो इसमें से सबसे पहले हम वन लाख रुपीज माइनस करेंगे। तो वन लाख रुपीज माइनस करने के बाद हमें twenty nine thousand four thirty four rupees मिला है और इस पे हमें टेन परसेंट का टैक्स पे करना पड़ेगा। तो मल्टीप्लाइड बाय टेन और फिर डिवाइडेड बाय हंड्रेड, तो यहाँ पे हमें two thousand nine hundred forty three point four rupees का अमाउंट मिलता है और इस पे हमें फोर परसेंट का सेस और पे करना पड़ेगा। तो हम मल्टीप्लाइड बाय फोर करेंगे, डिवाइडेड बाय हंड्रेड करेंगे और फिर प्लस करेंगे हम वो वाला अमाउंट जो कि है two nine four three point four. और जैसे ही हम इक्वल टू पे क्लिक करते हैं, जैसे कि आप देख सकते हो three thousand sixty one rupees का अप्रोक्सीमेटली हमारा अमाउंट बैठ रहा है, जो कि अमाउंट आपको यहाँ पे दिख रहा है three thousand sixty one rupees का। उसी प्रकार से ये वाले साल में भी आपका जो income tax है long term capital gains के हिसाब से seven thousand four hundred ninety rupees का होता है। और अगर हम बाकी के सेल्स में भी ये सेम फॉर्मूला को अप्लाई कर देते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हो fifty six thousand nine hundred forty three rupees का आपका long term capital gains के हिसाब से टैक्स होता है और short term capital gains के हिसाब से टू फिफ्टी थ्री रुपीज का आपका income tax होता है। अगर आप अगले पंद्रह साल तक आपका टू थाउजेंड रुपीज का मंथली एस I P continue रखते हो और आपको बारह परसेंट के हिसाब से एनुअल रिटर्न्स मिलते हैं किसी भी अच्छे म्यूचुअल फंड में। अब दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, आप ये income tax पे करने से बच सकते हो इनकम टैक्स हार्वेस्टिंग को यूज करके। तो दोस्तों एस I P में एक तरीका है, क्योंकि हर साल आपको एक लाख रुपए की लिमिट दी जाती है, ये जो आपको प्रॉफिट्स मिल रहा है उनको आप बुक कर सकते हो और आपका जो income tax है उसको आप बचा सकते हो। तो ये कैसे किया जा सकता है उसके लिए मैंने अलग से कैलकुलेशंस का वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा, income tax harvesting in S I P. तो दोस्तों आप वो वाला वीडियो भी चेक कीजिएगा। अब इसके अलावा अगर आपको जानना है कि आपके mutual funds पे आपको कितना प्रॉफिट्स मिला है तो आप कैम्स की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से आप अपना जो कैपिटल गेन का स्टेटमेंट है वो डाउनलोड करके चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको गूगल पे आना है और सर्च करना है कैम्स ऑनलाइन कैपिटल गेन्स। तो जैसे ही आप यहाँ पे गूगल पे सर्च करते हो सबसे पहला लिंक आपको दिखेगा कैपिटल गेन और लॉस स्टेटमेंट कैम्स। तो आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे कुछ डिक्लेरेशन है, आपको यहाँ पे क्लोज करना है और फिर यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो सी ए एस यानी कि consolidated account statement CAMS plus K fintech. तो दोस्तों सारे mutual funds का जो लिस्ट है वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। जैसे ही आपने यहाँ पे क्लिक किया तो ये वाला पेज ओपन हो जाएगा सी ए एस वाला, जो कि है कंसोलिडेटेड अकाउंट स्टेटमेंट का। और यहाँ पे आप बहुत ही आसानी से आपका जो समरी है या फिर डिटेल्ड रिपोर्ट है और फिर एज ऑन डेट जो है ये सारी डिटेल्स फिल करने के बाद आपका ईमेल आईडी, पैन कार्ड के डिटेल्स, पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड को डालकर ये वाला जो पासवर्ड है ये आपको डॉक्यूमेंट ओपन करने के लिए जो आपको पासवर्ड सेट करना है वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड करना होगा। सबमिट पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके ईमेल आईडी पे जो कंसोलिडेटेड अकाउंट स्टेटमेंट है वो आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आपका वो अकाउंट स्टेटमेंट दिखेगा आपको, जहां पे आपको सारे एस I P transactions दिखेंगे कि आपने हर महीने कितने एस I P किए हैं, कितने mutual funds में किए हैं, हिस्टोरिकली भी पूरा जो डिटेल्स है वो आपको दिख जाएगा यहाँ पे। और दोस्तों इस अकाउंट स्टेटमेंट की मदद से आप चेक कर सकते हो कि आपका जो कैपिटल गेन्स होता है वो शॉर्ट टर्म में आएगा या फिर लॉन्ग टर्म में आएगा, डिपेंडिंग ऑन जो हमने कंडीशंस देखी है यहाँ पे।
एक साल के अंदर ही अंदर जो यूनिट्स बेचे हैं वो short term capital gains में आएंगे और एक साल के ऊपर वाले यूनिट्स जो हैं वो long term capital gains में आएंगे। और दोस्तों इस हिसाब से आप बहुत ही आसानी से आपके mutual funds पे short term capital gains और long term capital gains पे आपका कितना income tax होता है म्यूचुअल फंड एस I P में, वो आप कैलकुलेट करके चेक कर सकते हो। तो जैसे कि हमने देखा, बहुत ही आसानी से आप अपने S T C G या फिर L T C G पे जो income tax होता है वो कैलकुलेट करके चेक कर सकते हो आपके mutual funds के रिडेम्पशन पे। और अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो जिसमें हम पर्सनल फाइनेंस रिलेटेड न्यूज और टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करते रहते हैं। इस टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ जो अपने mutual funds में निवेश कर रहे हैं एस I P के द्वारा और उनको भी जानना है कि उनके एस I P redemption पे उनको कितना income tax पे करना पड़ेगा। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल fincalc TV को। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आगे आने वाली ऐसी वीडियोस आप देख सकें। फिर मिलेंगे किसी और पर्सनल फाइनेंस रिलेटेड टॉपिक को लेकर, तब तक के लिए आप ये वाले वीडियोस देखो।